हेलो कबड्डियन, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। जैसे कि आपको पता है कि दो दिन पहले मैंने एशियन गेम्स के Live Streaming के ऊपर वीडियो डाला था एंड उसमें आ, मैंने कमेंट्स देखे हैं कि PKL ऑक्शन के Live Streaming के बारे में बताओ एंड कब से ऑक्शन शुरू होगा, तो इस पे एक ऑफिशियल अपडेट आया है। एंड सबसे बड़ा क्वेश्चन, क्या कैटेगरी बी का Auction Live आएगा कि नहीं एंड क्या फ्री में Live Streaming होने वाला है, सब कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिल जाएगा। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो के एंड तक बने रहिए। शुरुआत करते हैं सबसे पहले ऑक्शन डेट के साथ। तो जैसे कि आपको पता है कि Pro Kabaddi Season 10 का ऑक्शन हमें 9 एंड 10 अक्टूबर को देखने को मिल जाएगा, मुंबई में होने वाला है। एंड जो ऑक्शन है वो यहाँ पे दो दिन का होगा एंड पहला दिन का ये Auction Live आएगा, जैसे कि आपको पता है। प्रो कबड्डी ने रिसेंटली अपने सोशल हैंडल्स पे ऑक्शन का प्रोमो रिलीज किया है जिसमें बहुत कुछ क्लियर हुआ है। अ, सबसे पहले ये है कि डे वन का Auction Live टेलीकास्ट होगा एंड उससे भी बड़ी अपडेट ये है कि जो ऑक्शन है डे वन यानी कि 9 अक्टूबर का, वो यहाँ पे कब से शुरू होगा। तो आठ बज के पंद्रह मिनट पे Pro Kabaddi Season 10 का ऑक्शन शुरू होने वाला है, ये यहाँ पे ऑफिशियल प्रो कबड्डी ने कंफर्म कर दिया है। और जितना मुझे पता है कि पिछले सीजन का जो ऑक्शन था वो यहाँ पे साढ़े छह बजे के अराउंड शुरू हुआ था एंड इस बार का जो ऑक्शन है वो यहाँ पे बहुत लेट शुरू हो रहा है। इसका वजह क्या है? पहला रीजन तो ये है कि अभी वर्ल्ड कप स्टार्ट हो चुका है, ओडीआई वर्ल्ड कप, जिसके कारण यहाँ पे Star Sport mainly world cup पे फोकस करने वाली है एंड अराउंड नौ दस बजे खत्म होगा। तो एक रीजन हो सकता है जिसके कारण जो ऑक्शन है वो यहाँ पे डिले किया गया हो। दूसरे वजह की बात की जाए तो दूसरा वजह यहाँ पे कैटेगरी ए में सिर्फ छह ही प्लेयर्स है एंड आपको पता है कि प्रो कबड्डी यानी कि स्टार स्पोर्ट्स सिर्फ कैटेगरी ए का जो प्लेयर्स का बिडिंग है वो यहाँ पे लाइव ब्रॉडकास्ट करते हैं। अगर यहाँ पे स्टार स्पोर्ट्स सिर्फ कैटेगरी ए प्लेयर्स का बिडिंग करवाने वाली है लाइव ब्रॉडकास्ट तो यहाँ पे सही है आठ बज के पंद्रह मिनट बहुत ही जल्दी जो Live Streaming यानी कि लाइव ब्रॉडकास्टिंग है वो यहाँ पे खत्म हो जाएगा। अब कैटेगरी बी का Auction Live आएगा कि नहीं आएगा ये जानने से पहले मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बता देना चाहता हूँ। एशियन गेम्स सिर्फ दो दिन दूर है एंड वहीं पे प्रो कबड्डी का ऑक्शन सिर्फ दस दिन दूर है। एंड मैं आपको बता दूं अभी भी दो टीम्स ने अपने एनवाईपी अनाउंस नहीं किए एंड और भी कुछ एक्सक्लूसिव अपडेट्स आजकल में पता चलने वाले। अगर आपको सबसे पहले जानना है तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। Telegram चैनल पे बहुत अपडेट्स एंड कुछ एक्सक्लूसिव अपडेट्स मैं सबसे पहले शेयर कर रहा हूँ एंड एशियन गेम्स कहाँ पे आप लाइव देख सकते हो वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो फटाफट Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, नहीं तो Telegram पे जाके आप at the rate sports unit seven search करके ज्वाइन कर सकते हो। अब बात करते हैं क्या कैटेगरी बी का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे लाइव आएगा कि नहीं आएगा। अभी फिलहाल आंसर है नो, कोई लाइव टेलीकास्ट कैटेगरी बी का नहीं होगा। अब मुझे पता है कि जो कैटेगरी बी प्लेयर्स है उसमें बड़े-बड़े प्लेयर्स देखने को मिल रहे हैं। सबसे बड़ा नाम यहाँ पे Pawan Sehrawat है, उन्हीं के साथ यहाँ पे विकास कंडोला भी है। स्टार स्पोर्ट अच्छे से जानती है कि बड़े प्लेयर्स का बिडिंग दिखाएगी तो व्यूअरशिप आएगा। वैसे तो ज़्यादा व्यूअरशिप ऑक्शन में नहीं आता है, अगर व्यूअर्स के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो स्टार स्पोर्ट ज़्यादा लोड नहीं लेगी अपने ऊपर, सिर्फ कैटेगरी ए प्लेयर्स का दिखा के खत्म कर देगी एंड कैटेगरी बी प्लेयर्स का लाइव होगा जैसे पिछले बार हुआ था। एंड आप वेबसाइट पे ऐसे चेक कर सकते हो कि कौन सा प्लेयर कितने में सोल्ड हुआ। वैसे तो मुझे लगता नहीं है कि कैटेगरी बी का ऑक्शन स्टार स्पोर्ट पे लाइव आएगा, बिकॉज टाइमिंग से ये आराम से आ, लग रहा है कि स्टार स्पोर्ट का ऐसा कुछ प्लान नहीं है। लेकिन मुझे लगता है कि Pawan Sehrawat के लिए स्पेशली कुछ करने वाली है। अब देखते क्या होता है, ऑक्शन सिर्फ दस दिन दूर है एंड जैसे और दिन करीब आता है स्टार स्पोर्ट का जैसे ऑफिशियल प्रोमो आता है, अभी सिर्फ ने प्रो कबड्डी ने अपना प्रोमो रिलीज किया, जब Star Sport officially commercial ad run करेगी ऑक्शन के लिए तब यहाँ पे क्लियर हो जाएगा कि Pawan Sehrawat यानी कि जो कैटेगरी बी के प्लेयर्स हैं उनका लाइव ब्रॉडकास्ट होगा या नहीं होगा। बिकॉज कैटेगरी बी में बहुत ज़्यादा प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं, लगभग बीस से ज़्यादा प्लेयर्स है। तो स्टार स्पोर्ट के पास देखते हैं फिफ्टी फिफ्टी है। एंड लाइव स्ट्रीमिंग की बात की जाए तो टीवी पे अगर आपको देखना है तो आप स्टार स्पोर्ट नेटवर्क पे देख सकते हो एंड मोस्टली एक से दो चैनल्स पे ही स्टार स्पोर्ट लाइव ब्रॉडकास्ट करेगी, बिकॉज यहाँ पे वर्ल्ड कप उस समय चल रहा होगा एंड इसी के कारण ज़्यादा चैनल्स यहाँ पे फ्री नहीं होंगे। यहाँ पे मोबाइल की बात की जाए तो आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार के एप्लीकेशन पे प्रो कबड्डी का ऑक्शन का मजा ले सकते हो, लेकिन सिर्फ पहले दिन का ही ऑक्शन देख सकते हो एंड कैटेगरी ए का देख सकते हो, कैटेगरी बी का अभी भी कंफर्म नहीं है। एंड बाकी जो भी प्लेयर सोल्ड हो गए, जो भी ऑक्शन के अपडेट्स हो गए, वो तो मैं आपको Telegram पे बता ही देने वाला, जैसे कि पिछले ऑक्शन में मैंने हर एक प्लेयर का अपडेट आपको दिया था। तो यही है बस, प्रो कबड्डी ने रिलीज कर दिया है, स्टार स्पोर्ट के प्रोमो का इंतजार है। अब एशियन गेम भी करीब आ चुका है तो एशियन गेम पे मेन फोकस होना चाहिए, बिकॉज यहाँ पे टीम इंडिया का भी शेड्यूल आ चुका है। अगर आपने शेड्यूल नहीं देखा कि टीम इंडिया का कौन-कौन से टीम के अगेंस्ट मुकाबला है एशियन गेम्स में, तो उस पर मैंने डिटेल वीडियो बनाया है, लेफ्ट साइड पे आप वो वाला वीडियो क्लिक करके देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूँ एक न्यू एंड फ्रेश वीडियो के साथ। Thanks for watching.